तो ये पेजबखिल कौन सी बड़ी चीज है। उनके जो घिये हुए घ्रनित का रहे हैं उससे आज चतिसगर सर्मसार है। आज उस पाटन शेतर को कलंकित कर दिये हैं। हम उहां की जनता कभी उसको चमा नहीं करेगी। उनसे मुझे बात करने की इक्षा नहीं होता। चतिसगर विदान साथ चुनाओं का कुछी दिन बचा है। भाज्यापा हाई कमान ने चतिसगर में 21 उमिद्वारी की घोशना करके भाज्यापा चतिसगर को ऑक्सिजन देने का काम किया है। मुख्य विएपी सीच चतिसगर का दुरुप जीले का पाटन जहां से मुख्यमंत्री बुपेजबगेल विदायक है। उनको कड़ी टक्कर देने के लिए उनके भतिजे दुरुप सांसाथ विजबगेल इस वक्त हमारे साथ हैं। से बात करते हैं कि इस चुना में अपले काका याने भुपेज बगेल मुख्यमंत्री को कैसी टक कर देंगे। चतिवत तक में जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका स्वागात है बिनंदन है। और जिस तरह ये बात आपने पूछी तो मैं तो सबसे पहले अपने राष्टी नेताओं का भारती जन्ता पार्टी के सभी हमारे प्रदेश के सिर्ष नेताओं को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा। कि मुझे इस लाइक समझे। और जिनके वदौलत समझे वो उन तमाम हमारे कार करता भाई वहनों का यूवा सात्यों का और साथ ही साथ हमारे वहां की प्री जन्ता का पार्टंशे तरके। उनको मैं बहुत बहुत आभार ब्यक करता हूं उनका और उनको धन्यवाद भी देता हूं और इसी तरह प्रेम इसने आप सब इस्वार धौर से उन्हें दिले यह मैं उनसे निवेदान करता हूं चुनवा में कैसी टक्कर देंगे मुख्यमंत्री बुपेज बगिल जी को क्योंकि वह आपके काका लगते हैं ने चाचा लगते हैं वह कॉंग्रेस से हैं और मुख्यमंत्री हैं और आप भाज़ा पने आपको टिकर दे कैसा खाड़ा उतरेंगे मुख्यमंत्री रहे प्रदानमंत्री रहे ये तो कई बार हुआ है अनेक मुख्यमंत्री हा रहे है तो ये पेज बगिल कौन सी बड़ी चीज है मैं तो पहले चुनोती देशुका हूं आप लोग के मार्जयम से चुनोती दिया हूं हर मीडिया में चुनोती दिया हूं हर प मैं पार्टर में वुपेद बखेल की खिलाब चुनाओ लड़ने को तैयार हूँ तो कि जनता का जो दुलार प्यार इसने मिला है मैं घमण से नहीं बूर रहा था हम कमल खिलाने के लिए तैयार है ये बात मैंने आप सब के माधियम से जनता तक पहुंचाया था और आज मेरा सोभागी कि उन्होंने मुझे आवा प्रत्यासी के रूप ने ये जिम्मेदारी दी है आपके काका से है ऐसी क्या बात हुई जो आप उनको एड़्य ल॥ाम राम रामाण जैसे मानते हैं दुश्मन मानते हैं नहीं नहीं मैं दुस्मन क्या है देखिए उनका जो कथनी और कर्णी मंतर है उनके जो घिये हुए घ्रणीत का रहे हैं उससे आज सतिसगड़ सरमसार है और जो भाव से खासकर पाटन की जनता ने उसको पाच-पाच बार आसी रवाद दिया इस लायाक बनाए कि वो मुख्य कि नदिया बहरी है 24 घंटे जगा जगा कहीं भी मिल जाए आप सराब मिल जाएगा आपको सराब खोरी हत्या बलतकार डकैती सब चीज हो रहे हैं और यह बता दो कि मैं मुझे भी सरमाती है इस जैसा ब्यक्ति आज मुख्यमंतरी है और इसके लिए हम उहां की जनता कभी उ इच्छा नहीं होती है कांग्रेस परदेश 36 गड़ के अद्देश दिपक बैस ने कहा कि आका मुख्यमंतरी बोपेश बगल जी नामंकन भरने के बाद एक भी दिन अपने छेत में नी जाएंगे वो जित के दिखाएंगे इस बारे में आप क्या कहना चाते हैं यह घना बा सबको आप ले आना पूरे दमदारी के साथ पूरे विश्वार के साथ मैं कहना चाहता हूं आप से कि हमारे वहां की जनता ही उनको सबक सिखाएगी और हार का जो यल्ट है वो आएगा आप खुदी देख लेना आप बहुत बड़ी बड़ी वातें मत करिये मैं भी नहीं कर तरिंगी हैं Mirじet Bhagat उन्हें ने कहा कि erisicे कर के सामने बच्छड़े को चोड़ दिया गया आपको बच्छड़ा कहा हो है इस बार में क्या कहना चाते हैं है आप या मैं बच्छड़ा हूं और बच्छड़ा ही रहना माता अपने बच्छडे को बड़ा प्यार सी गौ मता हो या कोई भी जान्वर हो कि और चिडिया हो कितना मया और, अपनिका प्यार करती है कितना दंत दुलार देती है अपने कुछ बश्डे को, मैं वही दुलार मया पने वाला बच्छडा हो। लेकिन एक तरफ संड किस प्रकार से किस Sangesहा के अधार पे उनोंने संड कहा यह फुम झी संञे लेकिन जनता जानती है कि इे डो प्रकार के संड होते है एक तो ऐसा संड जो बोलेनात के सुरूप के रूप में बोला बाला लोग जाकर उसको पडाम करते हैं हैं दूर से भागते हैं ऐसा सांड ये भूपेज बगेल है सब को मार रहा है सब को यह मूख दर्सक बने इसके मंत्री गण कितना अन्याय हो रहा है किसी के मूख से निकलता है क्या इनके मंत्री गण उसके वो सांड के सिंग से भी डरते हैं उसके आंख ऐसा कर यह तब डरते है तो यह संद को अपने आपको स्मूच रहे हैं उनके लिए सांड और उसी सांड को नकेल लगाने के जीमेदारी पाटन की जन्ता को मिली है औके म indifferent कि ऊंद्ध के झाल झाल झाल